नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। लोजपा में मचे घमासान के बीच लोजपा दो गुट में बढ़ चुकी है, एक पशुपति पारस और एक Chirag पासवान का गुट, जिसको लेकर तमाम राजनीतिक दल तमाम तरह की बातें कर रहे हैं और इसमें ये आरोप लगाया जा रहा है कि जेडीयू ने ही ये सारा खेल रचा है, यानी जेडीयू का ही किया कराया है, जेडीयू ने प्री प्लान के तरह तहत लोजपा पार्टी में टूट कराई है। इसको लेकर ये भी चर्चा है कि हो सकता है कि जेडीयू कोटे से लोजपा के जो पांच बागी विधायक हैं, बागी सांसद हैं, उनको मंत्रिमंडल, मोदी मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है। लेकिन इसी बीच जेडीयू के नेता RCP Singh ने Chirag पासवान को लेकर बड़ा बयान दे दिया। मीडिया से बात करते हुए जब उनसे पूछा गया Chirag पासवान के बारे में, तो उन्होंने कहा कि Chirag पासवान ने दो दिन पहले ही कहा था कि वह शेर के बेटा है और फिर उन्होंने एक और बात कही कि वह अनाथ है। तो इसको लेकर अब Chirag पासवान को तय करना है कि वह क्या हैं। वहीं उन्होंने पशुपति पारस के मुद्दे पर पूछे जाने पर कहा कि पशुपति पारस भी शेर का भाई है। तो कहीं ना कहीं जेडीयू के जो नेता हैं RCP Singh ने Chirag पासवान पर बड़ा हमला बोला है। अभी तक जेडीयू की तरफ से Chirag पासवान पर इस मामले में किसी तरह की कोई प्रतिक्रिया देखने को नहीं मिल रही थी, लेकिन अब इस मुद्दे पर जेडीयू के सांसद और जेडीयू के कई नेताओं द्वारा Chirag पासवान पर लगातार हमले किए जा रहे हैं। वहीं पशुपति पारस के बचाव में भी कई ऐसे बयान सामने आए हैं जिसको देखकर ये लगता है कि हो न हो कि ये जो टूट है लोजपा का, ये जेडीयू का ही किया कराया है, क्योंकि पहले से ही जेडीयू पर इस तरह का आरोप लगते आया है। अब देखना हो, ये होगा कि Chirag पासवान इस बयान के बाद क्या उनका निर्णय होता है, क्या इस पर प्रतिक्रिया होता है। लेकिन आपको बता दें कि Chirag पासवान ने अपने चाचा के खिलाफ जो आंदोलन का बिगुल फूक दिया है, आने वाले दिनों में उनके क्षेत्र हाजीपुर से आशीर्वाद यात्रा निकाला जाएगा, क्योंकि उनका कहना है कि हम जनता से आशीर्वाद लेकर सबसे पहले हाजीपुर की जनता से आशीर्वाद लेंगे और उसके बाद पूरे Bihar की जनता के साथ जुड़ेंगे और अपने चाचा के करतूतों को सभी के सामने उजागर करेंगे, क्योंकि लोजपा पार्टी हमारी है और इस पर पहला अधिकार हमारा है। आप बने रहिए हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।